हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टो माइन नइटिंग चैनल देखिये फ्रेंड आज जो हाएक बेवी बूंटी बनाने जा रही हूँ बहुत ही प्यारी सी बूंट बना करके आपको रेड़ी करके दिखाऊंगी बच्चे के लिए बना रही हूँ 2-3 साल के बच्चे को अराम से आएगी इसकी length आप बच्चे के pair के according बना सकते हैं और जो फंदे हैं वो भी आप अपने बच्चे के इसाल से बना सकते हैं काम ज़ादा कर सकते हैं अगर शोटा बनाना है तो काम कर लीजिए अगर बड़ा बनाना है तो आप फंदों को जादा कर लीजिए तो इस तरह से बूट को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में 33 फंदे लिए है यहाँ पर 33 स्टीचेज लेकर के मैंने इसमें 6 रो बनाई है अभी तक 4 रो जो है मैंने पिंक कलर से बनाई है और 2 रो जो है मैंने बनाई है वाइड से अब इसमें आपने क्या करना है दो कलर आपको जो भी कलर पसांद है वो आप ले लीजिए दो कलर में जो है जादा अच्छी जो है जे सोक्स बनके रेडी होती है दो कलर में आप जो है सोक्स को बना के रेडी कर सकते हैं दो कलर ले ली जिया जे आपकोई भी ले लीजी क्योंकि ने बड़ा साइस भी इसी में बनाया था और छोटा भी मैं इसी के लिए बना रही हूं मतलब कि माँ और वेटी के लिए दोनों के लिए एक जैसा ही पियर से बना रही हूं दो रो फिर से पिंक कलर से बना के फिर ये फिलार बनाना स्टार्ट किया है। कैसे किया है, स्टेब बे स्टेब आपको बताऊंगी कि कैसे मैंने बनाया है। तो सबसे पहले जो है इसमें मैंने बनाया है सबसे पहले यहां पर देखे दो जो है लाइने पिंक के एक वाइट की अब हमने पिंक से फिर से बनाना है तो इस तरह से पिंक से फिर से मैं दो लाइने यहां पर बना के रेडी करते हूं उसके बाद जो है बाइट से हम बीच का फिर्वार बनाएंगे इस तरह से दोनौ साइट से मैंने इलटा इलटा बना के ही कम्प्लीट किया है देखिए इस Анд ona कि दोनों साइट से इस तरह से पूरा बना के कम्प्लीट कर लेती तीूं अब देखिआakर यहां सलाही जो है उल्टी बनाऊंगी लेकिन बाइट को जो है जो बाइट कलर का धागा है इसको हम इसके साथ ऐसे मिलाते हुए चलेंगे सेंटर पॉइंट तक इसको लेके आना है क्योंकि बीच में हमने जो है फलार बनाना दिखी इस तरह से इसको इस तरह से साथ में लेके आना क्योंकि मैंने जो है इस धागे को फिर से कट करके नहीं लगाना है इसी को हम इस तरह से सेंटर पॉइंट तक ले आएंगे ताकि हमारा धागा जो है यही वाला आगे जूज हो सकी इस तरह से और पूरी सलाई को हम इस तरह से उल्टा बुन लेंगे लेकिन जो भाइट धागा है उसे हम सेंटर तक ही लेके जाएंगे जैसे हमारे पास 33 फंदे हैं तो 16 हम इस तरफ रखेंगे 16 इस तरफ जो बीच वाला एक फंदा है वहां तक हम इस धागे को लेके आएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ देखिए यहां तक हम लेया है इस तरह को अब इस ही में हमारा फ्लार बनेगा तो यहां पर हम एक कलर से बना लेते हैं पहले तो पूरे फंदों को हम उल्टा बनेंगे यह बॉर्डर की लास्ट सलाई है आपकी मर्जी है आप जो है इस बॉर्डर को ज्यादा भी बना सकते हैं इससे कम तो बनाना ही क्या है क्योंकि लगबग हमारा बॉर्डर इतना तो बनना ही चाहिए तब ही अच्छा लगेगा बूट पे तो हमने देखे टोटल हमने जो है एक दो तीन चार पांच पांच धारिया हमने ऐसे बनाई है टोटल हमारी दस लाईया जो है इसके उपर बन चुकी है अब देखी हमने आगे फिलार बनाना है तो फिलार के लिए हम सोलाए फंदे सीधे बनेंगे एक अजो फिर तीन चार, पांच शे, साथ, आट, यौद, दस, ग्यारा, वारा, देरा, चौदा, पंदरा, सोला एक बार फिर से काउंट कर लीजिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब जे जो फंदा है इसमें जो है इस तरह से धागे को गुमा करके वाइट से फिलार बना रही कि एक बार बुन लिया इसी फंदे को दोबारा से बुनेंगे इस तरह से एक, फिर दो, फिर तीन, चार, पांच, ध्यान से देखना है कैसे हमने फिलार बनाना है शे, और लास्ट में साथ, तो हमारा एक फंदा तो था ही इसमें से हमने साथ फंदे निकाले तो एक फंदा हमारा हो गया, जो है और रेडी था ही इसको छोड़ देंगे और शे फंदे हमारे बढ़ेंगे, देखिए, एक, दो, तीन, इस तरफ एक, दो, तीन, इस तरफ बीच वारे फंदे पर फिलार बनेगा अब इसको इस तरह से गुमा लेंगे धागे को, ऐसे क्रोस करेंगे और इस धागे के साथ बाकिस लाई को पूरा कम्प्लीट करेंगे बाकिस लाई मतलब की सोला फंदे हमारे इस साइड के लास्ट तक आ गए, अब आज ही दूसरी साइड दूसरी साइड उल्टा बनेंगे सीधा और उल्टा बनेंगे हम एक साइड से सीधी तरफ से सीधे फंदे बनाएंगे उल्टी तरफ से उल्टे बनाएंगे देखे, सोला फंदो को उल्टा बनने के बाद जो फलार वाले फंदे हैं उनको हम सीधा बुनेंगी देखी इस तरह से करने के बाद यह हो गए हमारे इस तरह से अब जो फलार वाले फंदे हैं उनको हम इस तरह से देखी यह हो गया इसको क्रोस किया इसको पीछे किया और इन फंदों को सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ फिर इस धागे को इस तरह से आगे करने के बाद इसको फिर से ऐसे गुमाना है हमने इस तरह से ताकि एक यहाँ पर बल आ सके तो इसको हम इन सोला फंदों को उल्टा बनेंगे तो जो तीन, चार सलाईया जो हमें बना के पूरी आपको दिखा देती हूँ फिर आपने आगे उसी तरीके से इसे बनाना है अब दिखिए पूरी सलाई को हम सीधा बनेंगे बनेंगे पिंक कलर से इस तरह से जो बाइट के जो फंदे हैं उन्हें भी हम इस कलर से बनेंगे लेकिन पूरी सलाई को सीधा बनके कम्प्लीट करेंगे यह जो 16-16 फंदे हैं अब हमारे 19 फंदे हो जाएंगे अगला फंदा जब हम राएंगे तो 19 फंदे हमारे हो जाएंगे इस तरह से इन फंदों को भी सीधा बनेंगे उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बनेंगे इन फंदों को भी उल्टा बनके ही कम्प्लीट करेंगे दिखी तो यह हमारा फंदा जो है इस तरह से बन गया अब अगली बार हमने 19 फंदे इस तरफ बनने हैं 19 इस तरफ जो बीच बाला फंदा होगा सेम बैसे ही फलार बनाएंगे जैसे हमने जे बनाया है तो मैं एक स्लाइज के बाद उल्टी पिंक की बन लेती हूँ फिर दूसरी बार फलार कैसे बनाना है फिर थोड़ा साब को दिखा देती हूँ अब देखिए फ्रेंट 16 फंदे तो हमने बन लिए देखिए एक、 दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ अब तीन फंदे हम और बनेंगे इसी कलर से बनेंगे एक, दो, तीन तो टोटल हमारे पास जो है 19 फंदे हो जाएंगा अब जिङ बीजबाना फंदा है उस पे हमने फिर से फलार बनाना देखिए कैसे बनाना है एक इसी फंदे को साथ बार बुनना है दो इस तर ऐसे तीन चार पांच शे साथ तो अब तीन तीन फंदे हमारे पास और बढ़ जाएंगे अगले फलार में जो है तीन तीन फंदे हमारे दोनों साइड और बढ़ जाएंगे अब इस तरीके से आपने जो है पांच फलार बनाने है दो तो मैंने बना लिए तीन और बनाएंगे उसके बाद कितने फंदे होते हैं बो देख लेंगे आप तो उसके बाद हमने नीचे की साइड बनाने शुरू करनी है तो पांच फलार मैं बना लेती हूँ उसके बाद लाइन जो है मैंने बना के फिर इसको वाइड ओफ किया है तो इतना मैं बना लेती हूं फिर आगे आप से मिलती हूं देखिए फ्रेंट्स पांच जो है फिलार मैंने कम्प्रीट किये है वाइन टू थ्री फॉर फाइव अब इसके बाद जो है यह लाइन सीधी बनाऊंगी उसके बाद उल्टी उल्टी सलाइन जो है चार सलाइन बना के इसके बाद एक फिर से वाइड की बनाऊंगी जैसे यहां पर मैंने बनाया है देखिए दो लाइन जहां पर बना के एक वाइड की बनाई है फिर एक दो तीन तीन लाइनी जो है इसकी जो है पिंक कलर से औरी लाइन जो है सीधी करेंगे यह जो बाइट के हंदे हैं इनको भी हम इस तरह से सीधा बुनेंगे और बाइट का धागा यहां से कट कर देंगे इस तरह से इसको इस तरह से साथ साथ चलाएंगे ताकि पैर में फज़े ना इस तरह से थोड़ा सा आप लंबा काट लीजिए तो यहां से निकलेगा भी नहीं और पैर में भी नहीं फज़ेगा इसको यहां से आप कट करना चाहें तो कट भी कर सकती है निकी यह हमारा इस तरह से साथ में हमने इसको बुन लिया है तो इसे क्यों होगा अगर हमारा धागा इस तरह से रहता तो फूल खुलने का डर रहता और पैर में फसने का भी जब बच्चे का पैर हम आगे जो है इसमें डालेंगे बच्चे का पैर तो फस भी सकता है धागा बच्चे के पैर में तो इसलिए हमने इस धागे को यहां से कट करने के बाद यहां पर इस तरह से बुन लिया है अब इसमें जो है उल्टी उल्टी सलाइया जो है बना के मैं चार सलाइया कंप्लीट करूँगी इसके बाद इस सलाइय के बाद दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करूँगी तो उसके बाद हमने ये दो से लाइने जो है वाइट की बनानी है उसके बाद तीन लाइने जो है फिर से शेस लाइने मतलब की इस पिंक से बना के बूट को कम्प्लीट करना है उल्टा उल्टा दोनों साइड से बुनना है तो मैं सारा कम्प्लीट करके आपको फिर से बताती अब देखिए यहां पर मैं एक बात आपको और बता दू फंदों के बारे में तो फंदे हमने जो है 33 फंदों से स्टार्ट किया था बुनना इस जुराब को तो हमारे पास 30 फंदे जो है इंक्रीज हुए हैं क्योंकि एक फूल से हमारे जो है तो उसके साथ फंदे बढ़े हैं 33 हमारे पास 33 स्टिचेस जो है स्टार्टिंग में लिए थे उसके बाल 30 स्टिचेस मेरे पास यहां पर वर बढ़ गए हैं पांच्ऺूलों से तो टोटल मिलाके मेरे पास जो है 63 स्टिचिस हैं आपने जब भी बनाना है आपने फंदों को देखना है कितने हमारे पास फंदे हैं क्या उन फंदों में पैर की लंबाई आ रही है बस आपने ये ध्यान रखना है जिसने आपके पास फंदे हैं आपने ये देखना है क्या उन फंदों में पेर की लंबाई जो है पूरी हो रही है जा नहीं अगर पूरी नहीं हो रही है तो आप यहाँ पे एक डो फूल जितने आपको चाहिए होंगे उतने और बना सकते हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे फंदों का थोड़ा हिसाब बताया है आपको तो जितने आपके पैर की लंबाई है आपने फूल को उतना बनाना है जितने फूल आपको चाहिए है मतलब कि 6 फंद्य हमारे एक फूल से बढ़ रहे हैं तो 5 फूल बनाए हैं तो मेरे पास तो 30 फंद्य बढ़े हैं अगर आप जो है शे फूल बनाते तो शतीस फंदे बढ़ जाते इस तरह शे फंदे हमारे एक फूल से बढ़ते हुए जाएंगे अगर आपने ज्यादा नहीं बुनना है मतलब की उपर की साइड को लेक की साइड को उपर की साइड को नहीं बुनना है ज्यादा तो आपने इन 6 फंदों की बजाए जैसे हमारे 7 फंदे थे एक फंदा तो एक्स्टा था ही हमारे पास तो तीन इस तरफ तीन इस तरफ अगर आपने जादा नहीं बुनना है तो आप जो है बड़ों की जूती में बड़ों की जुराव में आप चार-चार फंदे भी जो है इंक्रीज कर सकते हैं मतलब कि यहां पे साथ फंदों की बजाए आप जो है नौ फंदे भी बना सकते हैं तो बनाना तो बहुत आसान है आपने देखी होगी जुराब पहले भी मैंने बहुत सी वीडियो इस जुराब में ऐसे डादी हुई है लेकिन जो है एकसा एकस जो है कलर का फूल जो है बिलकुल अलग से मैंने नहीं ऐसे डाला है दो कलर से ही जुराब में बनाई है जदा तर तो इस तरह से देखिए उल्टा उल्टा भुन के हमने यहां पर बनाना है एक दो तीन चार पांच शे मतलब की बारा सलाइन हमने बनाके कंप्लीट करने हैं अब देखिए फ्रेंट्स यहां पर जो है मैंने यह दो लाइने बनाई यह एक लाइन वाइट की और तीन लाइने फिर से इस पिंक की बनाई अब देखिए हमने 31 स्टिचे जो हैं बुनने हैं पहले एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नीस, बीस, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, अब हमारे पास 31 यहां 31 जहां दोनों साइड में 31 और 31 होगे हमारे पास 62 फंदे जो एक फंदा हमारे पास एक्स्टा था उन्हें हम इस तरह से उसे किसी भी साइड में ले लिजे, चाहिए साइड में, चाहिए साइड में कोई भी फरक नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक फंदे से कोई भी फरक नहीं पड़ेगा, तो इस तरह से हाफ आफ करने के बाद इस तरह से हम उल्टी साइड इस तरफ उल्टी साइड इस तरफ दोनों साइड के फंदों को इस तरह से लेंगे, तीसरी सलाई लेकर के हमने इसको ऐसे बाइंड ओफ करना, थोड़ा सा हमने इसको ढीला रखना है, ताकि नीचे से टा के उपर से पलट देंगे फिर दोनों साइड का एक एक फंदा लेंगे बुनेंगे फिर इस फंदे को इनके उपर से पलट देंगे जो बुना हुआ फंदा है उसको ने फंदे के उपर से ऐसे पलट देंगे दोनों फंदों को कठा बुनेंगे और जो बुना हुआ फंदा इस को इसके उपर से पलट देना है बस यही करना आप सुई के साथ भी इसे जो है जोईम्ट कर सकते हैं सलाए Pepsi के साथ जैसे हम जोह स्वैटर की कंदे के फंदे जोड़ते हैं अब इस तुरीके से भी हाप से बंद कर सकते हैं आःओ ये देके लाउस्ट के करते पाईय س occur फंदों तक हमने इस तरह से इसको estar burnt किया है Ja अब उनको यहां से एससे निकाल करके यहां से कट कर दीजिए और सुषिंधा डालके बैक साइड इसकी सेल लेजिए इस तरह से मिसंधाम डालेंगे और इसको यहां से लेकर यहां तक सेल लेगे कि किसी भी तरह आप जो जैसे स्लाई करते हैं आप ऐसे कर लीजिए इस तरह से देखिए इस तरह से इसको यहां से लेके यहां तक से लेती हूं तो देखिए फ्रेंट्स हमारा जो है बूट बनके रेडी हो गया है तो देखिए फ्रेंट्स इस तरह से जो है यह बूट बनाके मैंने कंप्लीट किये हैं अब करती हूं आपको पसंद आएंगे अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जुरूर कीजिए शेयर जुरूर कीजिए अपने दोस्तों में और चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कीजिए देखिए बड़ी जो है बड़ी साइज की मैंने बनाया है इसको और यह हमारा शोटा साइज बनके रेडी हुआ देखिए यह चारों बूट मैंने बना करके इस तरह से कंप्लीट किये हैं अभीद करते हूं आपको पसंद आएगा चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कीजिए शियर जूरूर कीजिए अपने दोस्तों में और बैल आइकन को जूरूर पैस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली मिल सके तो मिलते हैं कि नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू थैंक यू वरी मुच्छ